आरबीआई का भी न्यू अपडेट आने के बाद आप लोग को ये भाई समझ में आ चुका होगा कि भाई कौन सा क्रेडिट कार्ड बैन किया गया है, कौन सा क्रेडिट कार्ड बैन नहीं किया गया। अगर आपको नहीं पता कि कौन सा क्रेडिट कार्ड बैन हो चुका है या कौन सा बाय now पे लेटर का सर्विस बंद कर दिए हैं, वो हम यूज नहीं कर सकते हैं। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहना। अभी फिलहाल में आरबीआई का एक न्यू अपडेट आया था जिसमें यह बताया गया कि जो कंपनी आप लोग को बाय now पे लेटर का सर्विस प्रोवाइड कर रही है या आपको physical card देके बोल रही है कि आप हमारे कार्ड यूज करो, क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट लाइन है, सो आप उसको यूज नहीं कर सकते क्योंकि आरबीआई ने उसे बैन कर दिया है। अब आप लोग को माइंड में ये क्वेश्चन रहेगा कि भाई कौन सा भाई जो सर्विस है, कौन सा प्लेटफॉर्म है जिसे आरबीआई ने बैन किया है और कौन सा वो प्लेटफॉर्म है जिसे आरबीआई ने बैन नहीं किया, हम कौन सा यूज कर सकते हैं। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहना। इस वीडियो में आप लोगों को मैं पूरा डिटेल देने वाला हूं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट आप लोग इधर भाई आप लोग देख लीजिए, मैंने इधर स्क्रीनशॉट आप लोगों को भाई शो कर दिया है। यहाँ पे आप लोगों को भाई टोटल मेंशन किया गया है ऑल ऑथराइज नियो बैंक जो प्रीपेड या पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पीपीआई आप लोग को इंश्योर भाई जो पेमेंट प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आपका बाय now पे लेटर हो गया या आपको क्रेडिट लाइन दिया जाता है या आप लोग को physical card भी प्रोवाइड किया जाता है। एज लाइक जैसे कि पोस्ट पे है वो आप लोग को भाई physical card प्रोवाइड करता है, लेकिन अब क्या है भाई आरबीआई के अपडेट के बाद वो भाई बैन हो चुका है, आप उसको यूज नहीं कर सकते। और इन फ्यूचर ये भाई अगर कुछ करते हैं किसी बैंक के थ्रू मर्ज करेंगे तो भाई इसका ये सर्विस स्टार्ट हो जाएगा। अब आप लोगों को सोचना ये होगा कि भाई कौन सा प्लेटफॉर्म है जो भाई बैन किया गया है। सो देखो जो भाई प्लेटफॉर्म किसी बैंक से मर्ज नहीं है, एज लाइक फिजिकल ब्रांच से मर्ज नहीं है, वो अपने तरफ से भाई आप लोगों को लिमिट प्रोवाइड कर रहे हैं, बाय now पे लेटर का सर्विस दे रहे हैं या physical card भाई आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं और प्लस उसमें लिमिट दे रहे हैं, वो बैन कर दिया गया है। एज लाइक जैसे कि मान के चलिए Stashfin से वो बैन है, kreditbee है वो भी बैन हो चुका है, यूनिक यूनिक कार्ड आप लोगों को पता होगा जो तीन स्टेप में आप भाई पेमेंट कर सकती हो वो भी बैन हो चुका है, स्लाइस क्रेडिट कार्ड वो भी बैन है। अब आप लोगों का कहना ये होगा कि भाई कौन सा जो प्लेटफॉर्म है वो अभी बैन नहीं किया गया। सो देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को डाउट क्लियर कर दूं, ये भाई क्रेडिट कार्ड है वन कार्ड का, ये आपका एसबीएम बैंक या आपका बैंक ऑफ बड़ौदा या फेडरल बैंक के थ्रू मर्ज होकर चल रहा है। आपको देखने को मिला होगा कि बहुत सारे लोगों को फेडरल बैंक का भाई क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड किया गया वन कार्ड का, या नहीं तो आपको बैंक ऑफ बड़ौदा का प्रोवाइड किया गया है, लेकिन मेरे पास ये एसबीएम बैंक का है, तो ये भाई बैन नहीं होने वाला। रीजन क्योंकि ये भाई बैंक के थ्रू मर्ज होकर चल रहा है, ये बैंक से भाई लिमिट ले रहा है और तब आप लोगों को भाई प्रोवाइड कर रहा है। सो इसके रिलेटेड में इसको कोई भी ऐसा इस अपडेट पे इसे इफेक्ट नहीं पड़ा है। और जैसे कि आपका अलग से लेजी पे है वो भी भाई एसबीएम बैंक के थ्रू ही चलता है, लेकिन इसके बारे में हम बोल नहीं सकते, लेकिन मेरे को कंफर्म है कि ये बैन नहीं होगा क्योंकि अभी लेजी पे ना हाल फिलहाल में भाई अपना टर्म एंड कंडीशन जो पॉलिसी है वो भाई चेंज कर दिया है। एक हफ्ते के अंदर ही, अभी एक हफ्ता हुआ मैंने भाई अपडेट देखा था, सो इसका टर्म एंड कंडीशन का भाई पॉलिसी जो था अपडेट आया पड़ा था, सो आप एक बार चेक कर लीजिए, इसका न्यू पॉलिसी अभी भाई इसका लागू हुआ है, सो आप भाई एक बार जरूर चेक कर लेना। और सेम इसी तरह भाई ये Money view का क्रेडिट कार्ड है जो भाई एसबीएम बैंक के थ्रू आप लोगों को मिलता है, ये भी बैन नहीं होने वाला क्योंकि ये भाई बैंक के थ्रू चल रहा है। सो इसमें आप लोगों को कोई भी पंगा देखने को नहीं मिलेगा। और एज लाइक जैसे कि कोई दूसरा buy now pay later service provide कर रहा है या पे लेटर का आप लोगों को सर्विस देता है, physical card हमें प्रोवाइड करता है, पोस्टपेड का हमें सर्विस देता है, वो भाई बैन कर दिया गया है। जैसे पेटीएम भाई वो बैन है, वो किसी बैंक के थ्रू भाई मर्ज नहीं है। आपका Stashfin का है वो भी बैन कर दिया गया। kreditbee मैंने भाई आज ही इनके टीम से बात किया था, उन लोगों ने कहा कि ये डेढ़ दो महीने लग जाएगा इसको अनब्लॉक होने के लिए। अभी फिलहाल में वो ब्लॉक कर दिया है, टेम्पोरली क्लोज कर दिया है। आप अपने भाई क्रेडिट में जाकर चेक कर सकते हो। इस साइड में मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देख लीजिए, जैसे मैं अपना अकाउंट लॉगिन करता हूँ नीचे में स्क्रॉल करके देख लीजिए, यहाँ पे लॉक का सिस्टम आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सो इससे तो आप लोगों को भाई डाउट क्लियर हो चुका होगा कौन से प्लेटफॉर्म बैन किया गया, कौन सा प्लेटफॉर्म बैन नहीं किया गया। अभी आप पेटीएम पोस्टपेड यूज करोगे तो वो यूज में नहीं आएगा। सेम इसी तरह अलग दूसरा पे यूनी क्रेडिट कार्ड हो गया या अदरवाइज स्लाइस का हो गया, वो भी आप ट्राई करो, या सिंपल पे लेटर हो गया, ये सारे के सारे बंद हो चुके हैं। अब आप लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि भाई ये किस वजह से बैन हो रहे हैं। सो देखो, सबसे बड़ा रीजन ये है कि भाई ये किसी बैंक के थ्रू मर्ज नहीं है, मतलब बैंक से ये भाई लिमिट नहीं ले रहे हैं, अपने तरफ से भाई लिमिट ले रहे हैं और आपको लिमिट प्रोवाइड कर रहे हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भाई जितना भी भाई ये पे लेटर सर्विस हमें प्रोवाइड करते हैं, ये क्या है, कस्टमर का डाटा लीक कर देते हैं। इस आरबीआई ने भाई ये अभी अपडेट लेके आ चुके हैं आरबीआई ने कि आपको ये सर्विस अगर चलाना है तो अपना भाई एक लीगल जो प्रोसेस रहता है, मतलब बिजनेस का प्रोसेस रहता है, वो आपको भाई शुरू करना पड़ेगा और वो आपको हमें ये पूरा डिटेल देना पड़ेगा कि हाँ आप एक बिजनेस कर रहे हो, आपको इसको स्टार्ट करने के लिए दोबारा प्रोसेस करना पड़ेगा। जैसे कि भाई बैंक का अलग से प्रोसेस होता है, बैंक भाई आरबीआई से डायरेक्ट भाई लाइसेंस ले रखा है। ये क्या भाई पहले आरबीआई से अनुमति नहीं ले रखे थे, ये अपने तरफ से लिमिट प्रोवाइड कर रहे थे, लिमिट ना देने पर काफी ज्यादा हाई चार्जेस ले रहे थे। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपने देखा होगा कई बार क्रेडिट भी हो गया या पेटीएम हो गया, अलग कोई दूसरा प्लेटफॉर्म हो गया, हम उसका अगर कोई भी पे लेटर यूज करते हैं और टाइम पे बिल पे नहीं करते हैं तो इनका कस्टमर ना भाई यूजर्स के साथ में, मतलब जो बिल ले रखा है उसके साथ में गलत व्यवहार करते हैं, बातचीत करने का इनका तरीका ही चेंज हो जाता है। जब लोन नहीं लिया, लेने का औकात नहीं था तो क्यों आपने लिया, ऐसा वैसा बात करते हैं। सो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने अभी न्यू अपडेट दे दिया कि आपको ये अगर लिमिट खुद से ही प्रोवाइड करना है तो अपना पॉलिसी चेंज करना पड़ेगा और आपको पूरा अपना डिटेल देना पड़ेगा, ताकि भाई यूजर्स के साथ में फ्रॉड ना हो, कोई ऐसा गलत व्यवहार ना हो और यूजर्स इजीली यूज़ कर सकें। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को तो यही सजेस्ट करूंगा कि भाई buy now pay later हो गया या अदर कोई दूसरा प्लेटफॉर्म हो गया, अगर आपको physical card ही चाहिए, आपको क्रेडिट लाइन ही चाहिए, सो सिंपल सा आप भाई फिजिकल ब्रांच से ही अपना अप्लाई करो, जैसे H D F C, I C I C, Kotak का हो गया, ये सारे के सारे भाई अच्छा खासा आप लोगों को भाई physical क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करते हैं, जिसमें लिमिट भी आप लोगों को अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। मैं भी पहले भाई buy now pay later ज़्यादा मैं चेक करता था, लेकिन जब मेरे को समझ में आ गया buy now pay later का इनका कैसे बिहेवियर रहता है, कैसे भाई इनका सपोर्ट रहता है, उसके बाद भाई मैंने फिजिकल भाई अप्लाई किया अपने H D F C credit card, जो भाई वन लाख का लिमिट है और मेरे को भाई दूसरा क्रेडिट कार्ड यूज़ करने का भी जरूरत नहीं पड़ता अब। सो ईजिली मैं इसी क्रेडिट कार्ड को ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। और आज के टाइम पे भाई आप लोग को एयू बैंक का जो न्यू क्रेडिट कार्ड लॉन्च हुआ है, लाइफ टाइम फ्री है और सबको वो भाई मिल रहा है। सो अगर आप लोग चाहो तो वो ट्राई कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सो बस इस वीडियो में यही अपडेट आप लोगों को देना था कि भाई buy now pay later credit line service भाई क्लोज हो गया, आरबीआई ने बैन कर दिया है। इन फ्यूचर अगर ये लोग भाई चालू करना चाहते हैं सो भाई आरबीआई से पहले भाई अनुमति लेंगे तभी ये भाई चालू कर पाएंगे, नहीं अदरवाइज ये चालू नहीं हो पाएगा। होप आप लोगों को जो डिटेल दिया सबको समझ में आ चुका है। सो वीडियो पसंद है लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। सो फिर मिलेंगे हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।